राम राम, मैं हूं पी के वैद्य। काफ़ी विद्यार्थी कमेंट कर रहे थे जो हमारे साथ जुड़ के Ayurveda Pharmacist UPSSSC की तैयारी कर रहे हैं, तो पूछ रहे थे कि सर कौन-कौन सी बुकें होंगी जो इम्पोर्टेंट हैं जिससे परीक्षा में प्रश्न आएंगे। तो आप लोग ध्यान से देख लीजिए, सारे बुक के लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, एक कूपन कोड भी दे रहा हूँ, उसे अप्लाई करके आप बुक को जो है पचास परसेंट की डिस्काउंट पे प्राप्त कर सकते हैं। तो फटाफट देख लीजिए। पहली बुक है इसमें जो है आयुर्वेद का इतिहास एवं परिचय। ये बहुत ही अच्छी, बहुत सरल भाषा में लिखी हुई डॉक्टर विद्याधर शुक्ला एवं डॉक्टर रवि दत्त त्रिपाठी के द्वारा जो है ये पुस्तक तैयार किया गया है। बहुत प्राचीन पुस्तक है और इसमें जो भी चीज़ें समझाई गई हैं बहुत ही आसान और सरल भाषा में समझाई गई हैं। ये पुस्तक आपको पढ़ना पड़ेगा एग्जाम में क्वालिफाइड करने के लिए, क्योंकि आयुर्वेदा का है और आयुर्वेदा का इतिहास, परिचय सारी चीज़ें पूछा जाएगा। तो इसको आप खरीद लीजिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक। दूसरी पुस्तक है, दूसरे नंबर की ये पुस्तक है द्रव्य गुण विज्ञान डॉक्टर प्रियव्रत शर्मा जी की। ये भी बहुत ही अच्छी पुस्तक है और हिंदी भाषा में लिखित है। हिंदी इंग्लिश इसमें दोनों शब्दों का प्रयोग करके समझाया गया है। तो द्रव्य गुण विज्ञान आपका विषय भी रहा है और आयुर्वेद से संबंधित इसमें काफ़ी चीज़ें आपको मिलेंगी। इस पुस्तक को लीजिए, इसको पढ़िए, इससे आपका जो है UPSSSC से जो आयुर्वेदा का फार्मासिस्ट की भर्ती निकली उसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। इंपॉर्टेंट बुक है, इसे ले लीजिए। तीसरी पुस्तक है जो है रचना शरीर आयुर्वेद की शरीर रचना विज्ञान। ये हैं आचार्य वैद्य ताराचंद शर्मा की पुस्तक है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है शरीर रचना विज्ञान की पुस्तक, क्योंकि फार्मासिस्ट में आपको शरीर से संबंधित जो है बहुत सारे प्रश्न पूछे जाएंगे और ये आपका सब्जेक्ट भी रहा है। तो ये तीसरी पुस्तक है, इसे लीजिए और इसे पढ़िए। ये बहुत ही अच्छी पुस्तक है, सरल हिंदी भाषा में लिखित पुस्तक है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से खरीद के आप इसको पढ़िए, तैयार कीजिए। बुक नंबर चार है ये आपका व्यवहार आयुर्वेद। ये व्यवहार आयुर्वेद पुस्तक डॉक्टर वीरेंद्र कुमार वर्मा जी की लिखी पुस्तक है, महत्वपूर्ण पुस्तक है व्यवहार आयुर्वेद। इसमें से भी काफ़ी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। इस पुस्तक की लीजिए, सरल भाषा में लिखी हुई पुस्तक है और पढ़ने में आपको बहुत अच्छा लगेगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से इस पुस्तक को भी आप खरीद के इसका लाभ उठा सकते हैं। और पांचवी और अंतिम पुस्तक है जो आपके लिए परीक्षा के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, आयुर्वेदीय रसशास्त्र। रसशास्त्र से करीबन आपको दस प्रश्न देखने को मिलना चाहिए, जैसे पिछले एग्जाम्स में हुआ है। और इसको लिखा है डॉक्टर चंद्रभूषण झा जी ने। इम्पॉर्टेंट पुस्तक है, हिंदी भाषा में लिखी हुई है, हिंदी अंग्रेजी में इसमें दोनों चीज़ों में समझाया गया है। इम्पॉर्टेंट मटेरियल आपको इसमें मिलेगा। तो इसे रसशास्त्र जो है आयुर्वेदिक रसशास्त्र को लीजिए और इसको पढ़िए। तो ये थोड़ा इस तरह से जो है पांच पुस्तकें जो आपके UPSSSC one day exams नौकरी के लिए जो आया है एक हज़ार दो पदों के लिए, उसके लिए महत्वपूर्ण है और इसको आप मंगा के पढ़िए, इसका जो है लाभ उठाइए। धन्यवाद।